नमोस्तु महाराज जी, मेरे और पूरे पनार परिवार की ओर से आप सभी के चरणों में नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री, मेरा प्रश्न यह है कि सभी कहते हैं जो भी होने वाला है वह निश्चित है, पर आज के इस भव में जो भी हम करते, जो भी कार्य हम करते हैं क्या वह भी निश्चित है?
एक एक।
कभी हम गलत ना होकर भी किसी कसाय में नहीं पड़ते, इससे हमारे कर्म तो झड़ते हैं पर मनु, मन कलुष होता है। ऐसे में हम क्या करें, क्या वह भी निश्चित है?
<laughs> देखो, ये जो कहा जाता है कि जो कुछ होना है वह सब कुछ निश्चित है, यह कथन पूरी तरह सही नहीं है, आंशिक तौर पर सही है। यदि जो कुछ कहा होना है वह सब निश्चित है, तब तो, तो तुम्हारा पूछना भी निश्चित है और मेरा बताना भी निश्चित है, तुम्हारा समझना भी निश्चित है, मेरा समझाना भी निश्चित है। कुछ भी हुआ तो एक ही सवाल एक ही उत्तर, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ऐसा होना था। और ऐसा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि ऐसा नहीं होना था। यही उत्तर होगा ना। इस प्रकार के शुष्क विचारों का जैन धर्म में कोई स्थान नहीं। जैन धर्म कहता है कारण क्रमानुक्रम विधायित्वात् कार्य क्रमानुक्रमस्य। कारण के क्रमानुक्रम के अनुसार कार्य का क्रमानुक्रम होता है। जैसे कारण सामग्री होती है वैसा कार्य होता है। एक व्यक्ति में अनेक योग्यता होती है, एक वस्तु में अनेक योग्यता होती है। उस योग्यता में प्रकट वही होता है जैसी सामग्री सामने मिलती है। जैसे अभी तुम मेरी बात को बहुत गंभीरता से सुन रही हो, सुन रही हो, है ना? और थोड़ा मैं मुस्कुरा रहा हूँ तो तुम मुस्कुरा भी रही हो। एक जोक खिला सुना दो तो खिलखिला जाओगी, है ना? और तुम पर कोई आरोप लगा दूं तो चौंक जाओगी, कोई आश्चर्यकारी बात कर दूं तो आश्चर्यचकित हो जाएगी, कोई भयजनक बात कर दूं तो डर जाओगी, और आंखें दिखा दूं तो ये क्या हो गया। अब ये क्या है? ये सारी योग्यताएं तुम्हारे अंदर है ना। प्रकट कौन सी हुई? जैसा सामने क्या आया, निमित्त आया। समझ गए? तो बस हमें यही देखना है और उसी अनुरूप कार्य होता है। तो जो होना है सो निश्चित नहीं, हम जो करेंगे वो होगा, इस भरोसे पर चलना। हाँ, कभी ऐसा अनचाहा हो जाए, वो भी होता है, जो हम नहीं चाहते वो हो जाता है, और मन अशांत हो तो उस घड़ी में अपने चित्त को समाधान देने के लिए भावना भानी चाहिए, भैया जो होना था सो हो गया, अब आगे चलो। समझ गए? चलिए।
नमोस्तु महाराज जी।